हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
और मेरे साथ पिंकी खंडेलवाल मौजूद हैं। शुरू करते हैं आज का हमारा विशेष बुलेटिन। करीब ढाई महीने बाद कल मौलाना साद नजर आया था। वो Delhi के जाकिर नगर की अबू बकर मस्जिद में जुम्मे की नमाज पढ़ने गया था। अब मौलाना साद का वीडियो सामने आया है। देश में जब कोरोना की एंट्री हुई थी, इसके फैलने के लिए निजामुद्दीन मरकज को बड़ा जिम्मेदार बताया गया था। इसके बाद से मरकज का मुख्यालय सील है। इस बीच Delhi के उपराज्यपाल और पुलिस कमिश्नर को शिकायत मिली है कि डीपीएस मथुरा रोड के पास एक मस्जिद में दूसरा मरकज बनाने की तैयारी चल रही है। ये मस्जिद आठ एकड़ में फैली है। Delhi में कम टेस्टिंग को लेकर कल सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठाए थे। अब इस पर Delhi के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन का बयान आया है। सत्येंद्र जैन ने कहा है कि टेस्टिंग बढ़ानी है तो ICMR को अपनी गाइडलाइंस बदलनी होंगी। Delhi सरकार ICMR की गाइडलाइंस का उल्लंघन नहीं कर सकती। सरकार सभी उन शर्तों को मानने के लिए बाध्य है। साथ ही उन्होंने कहा कि ओपन टेस्ट करने से बीमार लोग कम टेस्ट करवा पाएँगे और हो सकता है कि एक दिन में एक लाख लोग टेस्ट कराने पहुँच जाएँ। देश में कोरोना का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है। आज देश में कोरोना के तीन लाख के पार केसेस पहुँच गए हैं। ताजा आंकड़ों के मुताबिक कोरोना के कुल केस तीन लाख आठ हजार नौ सौ तिरानवे हो गए हैं। अभी कुल आठ हजार आठ सौ चौरासी लोगों की जान जा गई, चली गई है। 24 घंटे में कोरोना के 11,400 से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। वहीं 24 घंटे में कुल तीन सौ छियासी लोगों की देश भर में मौत हुई है। कोरोना काल के बीच बिहार में इस साल विधानसभा चुनाव होने हैं। चुनाव को लेकर अब वार पलटवार बढ़ता जा रहा है। बिहार में विपक्ष के नेता तेजस्वी यादव ने अशोक चौधरी का एक वीडियो ट्वीट किया। इसमें उन्हें गाली देते हुए दिखाया गया है। तेजस्वी यादव ने कहा है कि मंत्री अशोक चौधरी ने गाली देने की जगह राज्य के लिए क्या किया ये बताना चाहिए। अब अशोक चौधरी ने वीडियो को फर्जी करार दिया है। भारत चीन के बीच लंबे समय से सीमा विवाद पर आज थल सेना अध्यक्ष एम एम नरवणे ने देश के लोगों को आश्वस्त किया है। उन्होंने कहा है कि मैं देश के लोगों को सुनिश्चित करना चाहता हूं कि चीन के साथ सीमा पर स्थिति नियंत्रण में है। कोर कमांडर स्तर पर कई दौर की बातचीत हो रही है।